गाइस आप सभी का एक नए Video में स्वागत है। सो आज की इस Video में आपको बताने वाला हूँ कि जो Dhan app है सो इसमें आप बहुत ही आसान तरीके से ऑप्शन ट्रेडिंग कर सकते हो। सो आज मैं आपको निफ्टी फिफ्टी में ऑप्शन ट्रेडिंग करके दिखाने वाला हूँ। सो चलिए फिर Video को शुरू करते हैं। सो यहाँ पे हम Dhan app को ओपन करेंगे। जैसे गाइस ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। सो ऑप्शन ट्रेडिंग करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको इंडेक्स देखने को मिलेगा निफ्टी फिफ्टी का, निफ्टी बैंक का और फिर निफ्टी का, क्योंकि इन तीनों में सबसे ज़्यादा ऑप्शन ट्रेडिंग होती है। अभी जो निफ्टी फिफ्टी है सो स्पेशल Video आज हमारा इसी के ऊपर होने वाला है। इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो वैसे यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बट यहाँ पे मैं आपको आज एकदम सिंपल तरीके से बताने वाला हूँ। सो यहाँ पे आप देखोगे हमें एक ऑप्शन मिल जाता है फिलेस का। सो इसी के जरिए हम ऑप्शन ट्रेडिंग कर सकते हैं एकदम सिंपल तरीका में। सो इसमें हम क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। ऊपर यहाँ पे आपका इंडेक्स का प्राइस देखने को मिलेगा कि मार्केट आज कितना मूवमेंट कर रहा है, मार्केट बुलिश है कि बेरिश है। एंड यहाँ पे आपको नीचे देखने को मिलेगा बुलिश का और बेरिश का ऑप्शन। वैसे अगर मार्केट बुलिश है तो यहाँ पे आपको बुलिश सेलेक्ट कर लेना है, और अगर मार्केट बेरिश है, निगेटिव है, डाउनफॉल कर रहा है, तो तब यहाँ पे आप बेरिश सेलेक्ट करोगे, क्योंकि मार्केट में भी दो ही पॉसिबिलिटी रहती है, या तो मार्केट ऊपर जाएगा या फिर मार्केट गिरेगा। सो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लॉट साइज देखने को मिलेगा। सो आपको कितना लॉट बाय करना है, सो यहाँ पे आप प्लस माइनस पे क्लिक करके कम ज़्यादा लॉट कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको प्रोडक्ट में इंटरडे देखने को मिल जाता है। सो गाइस इंटरडे में जो भी आपका पोजीशन रहता है आपको सेम डे स्क्वायर अप करना पड़ता है। और बाकी गाइस अगर आप इसको नॉर्मल करोगे तो जो भी ये पोजीशन रहता है, जो भी ये कॉल ऑप्शन रहता है, इसको आप एक्सपायरी तक होल्ड कर सकते हो। और गाइस यहाँ पे आपको नीचे एक्सपायरी भी डेट देखने को मिल जाती है। सो गाइस अगर आपको करंट एक्सपायरी में ट्रेड करना है तो इसको सेलेक्ट रहने देना है। और गाइस अगर आपको नेक्स्ट एक्सपायरी में ट्रेड करना है तो यहाँ पे आप नेक्स्ट एक्सपायरी भी सिलेक्ट कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको नीचे तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा, जो भी कॉल्स ऑप्शन रहता है, एट द मनी हो गया, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट वाला हो गया एंड टॉप ट्रेडेड हो गया। सो गाइस अभी क्वेश्चन आ जाता है कि इसमें से हमें कौन सा बाय करना चाहिए। सो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा बाय करना है और आपके पास कितना कैपिटल अवेलेबल है। और गाइस यहाँ पे आप देखोगे जो भी ये कॉल ऑप्शन रहता है इसके नीचे यहाँ पे तीनों के नीचे लिखा है एडजस्ट करके। सो इसका क्या मतलब है और इससे हमें क्या बेनिफिट मिलेगा। सो गाइस जैसे आप एडजस्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप चेंजेस कर सकते हो। जैसे यहाँ पे जो टॉप वॉल्यूम के हिसाब से यहाँ पे आपको पाँच रैंक दिया जाता है। और आप जैसे अभी यहाँ पे अगर मैं सेकंड रैंक सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे जो प्रीमियम है कम हो जा रहा है, यहाँ पे देख सकते हो, और नियर ओटीएम का यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। अभी यहाँ पे सेलेक्ट हो गया सत्रह आठ सौ का कॉल ऑप्शन। तो इस थर्ड रैंक में सिलेक्ट हो गया सत्रह सात सौ पचास का कॉल ऑप्शन, जिसका प्रीमियम चालू है फोर्टी थ्री रुपीज़। फोर्थ करता हूँ सो फोर्थ में सबसे कम प्रीमियम वाला ऑप्शन सेलेक्ट हो रहा है एंड फिफ्थ में भी यहाँ पे कम प्रीमियम वाला ऑप्शन सेलेक्ट हो रहा है। सो गाइस अगर आपके पास कम कैपिटल है तो यहाँ पे आप एडजस्ट पे क्लिक करके भी आप कम प्रीमियम वाला ऑप्शन को बाय कर सकते हो। एंड जैसे अगर आपको हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट में एडजस्ट करना है तो यहाँ पे भी आप एडजस्ट कर सकते हो। सो पाँच रैंक यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाता है। जैसे फोर्थ में यहाँ पे जो सत्रह नौ सौ का कॉल ऑप्शन है इसमें सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है, यानी सबसे ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट इसी में ओपन है एंड इसका प्रीमियम चालू है सात रुपये। और बाकी गाइस जो एटीएम है सो इसमें भी आप एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको प्लस माइनस का कुछ देखने को मिलता है। जैसे अगर मैं प्लस वन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो एटीएम है फोर्टी थ्री रुपीज़ वाला प्रीमियम देखने को मिल रहा है। और अगर नेगेटिव में दो के पे क्लिक करता हूँ तो इसका थोड़ा प्रीमियम बढ़ जा रहा है, नाइन्टी नाइन रुपीज़ हो जा रहा है। सो गाइस आप कुछ इस तरीके से एडजस्ट करके भी बाय कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पे जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट वाला सत्रह नौ सौ का कॉल ऑप्शन है, इसको मैं बाय करने वाला हूँ। सो इसको मैं सेलेक्ट करूँगा। गाइस सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको मार्जिन भी देखने को मिलेगा कि कितना मार्जिन लग रहा है। सो तीन सौ पैंसठ रुपये इसके लिए रिक्वायर रहेगा। और गाइस अभी बाय करने के लिए यहाँ पे आपको इंस्टेंट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इंस्टेंट पे क्लिक करोगे गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी हमारा ऑर्डर एक्सचेंज को भेज दिया गया है। अभी हम बैक करेंगे मोबाइल को और बैक करने के बाद यहाँ पे आपको आना है सीधा ऑर्डर्स में। ऑर्डर्स में आते ही यहाँ पे आपका जो भी पोजीशन रहेगा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो करंटली इसमें अभी कुछ भी प्रॉफिट एंड लॉस कुछ भी चालू नहीं है। गाइस अभी यहाँ पे देख सकते हो दस रुपये पंद्रह रुपये के आसपास प्रॉफिट पहुँच गया है। सो अभी बात करते हैं कि इसमें अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना है, टारगेट लगाना है, सो आप कैसे लगा सकते हो। सो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ऐड स्टॉप लॉस का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो गाइस यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा, स्टॉप लॉस का, ट्रेलिंग एसएल का और टारगेट का। सो जो ट्रेलिंग एसएल इसका थोड़ा सा अलग कॉन्सेप्ट है, इसका मैंने ऑलरेडी एक सेपरेट वीडियो बना दिया है। और बाकी के सभी स्टॉप लॉस लगाने के लिए यहाँ पे आपको देख लेना है कि आपने कौन से एवरेज प्राइस पे बाय किया है। सो जितना भी आपने एवरेज प्राइस पे बाय किया होगा और आपको जितने रुपए का भी एसएल लगाना है, सो जो भी आपका एवरेज प्राइस रहता है उससे आपको माइनस कर देना है। सो यहाँ पे मैं दो रुपये का एसएल लगाऊंगा। सो यहाँ पे मेरा जो भी लिमिट प्राइस आएगा आ जाएगा पाँच रुपये। सो यहाँ पे हम लिमिट प्राइस में एंटर करेंगे पाँच रुपये। अभी ये जो ट्रिगर प्राइस है, सो ट्रिगर प्राइस में आपको लिमिट प्राइस हमेशा ज़्यादा डालना रहता है। तो यहाँ पे हम पाँच पॉइंट दस कर देते हैं। सो जो भी प्राइस रहता है इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको सेल पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सेल पे क्लिक करोगे तो जो भी आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर रहेगा यहाँ पे लग जाएगा, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो पाँच रुपये का हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा हुआ है, ट्रिगर अभी पेंडिंग है। और बाकी आप इस पर क्लिक करके इसको आप मॉडिफाई कर सकते हो और कैंसिल भी कर सकते हो। सो चलिए इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ ताकि मैं आपको एक टारगेट ऑर्डर भी लगा के दिखा सकूँ। सो इसको हम कैंसिल करेंगे, कैंसिल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको कंफर्म कर देना है। जो भी आपका ऑर्डर रहेगा कैंसिल हो जाएगा। फिर से हम पोजीशन में चलेंगे एंड अभी यहाँ पे मैं आपको एक टारगेट ऑर्डर भी लगा के दिखा देता हूँ। इस पर आपको क्लिक करना है एंड अभी टारगेट लगाने के लिए यहाँ पे आपको फिर से ऐड पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पे आपको टारगेट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप टारगेट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। अभी आपको कितने रुपए का टारगेट लगाना है, सो इसका भी सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। जो भी आपका एवरेज प्राइस रहेगा और आपको जितने रुपए का भी टारगेट लाना है उसमें आपको ऐड कर देना है। जैसे यहाँ पे मैं सात रुपये में मुझे यहाँ पे दस पैसे का टारगेट लगाना है, सो यहाँ पे मैं दस पैसे ऐड करूँगा। सो यहाँ पे हमारा सिंपल सा प्राइस हो जाएगा सात पॉइंट दस पैसे का। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको सेल पे क्लिक कर देना है। सो जैसे आप सेल पे क्लिक करोगे तो जो भी आपका ऑर्डर आएगा यहाँ पे लग जाएगा। सो गाइस यहाँ पे हमारा टारगेट भी हिट हो गया, जो कि यहाँ पे देख सकते हो पाँच रुपये का यहाँ पे इसमें प्रॉफिट बुक कर लिया है। सो गाइस यहाँ पे मैंने आपको निफ्टी फिफ्टी में एकदम फास्ट ऑप्शन ट्रेडिंग करके दिखा दिया है। और बाकी गाइस अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट है फिर प्रॉब्लम आता है तो मुझसे आप कमेंट में पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। बाकी गाइस वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.